नमस्कार दोस्तों मैं आपका अपनी चैनल BSA Tricky Classes में स्वागत करता हूँ इस वीडियो में आपके लिए railway group D exam से related state current affair लेकर आ गया हूँ जिसमें हर कोशन को मैं यहां पर detail में बताऊंगा detail का मतलब यह है कि जैसे माल लीजे कुईसी state की बात करते हैं तो उसके chief minister की बात कर लेंगे वहां के governor की बात कर लेंगे जिससे कि आपको revision भी हो जाए और आपका जो कीमती समय है वो जादा बहतर utilize हो पाए ठीक है और साथ साथ state की news तो चलती ही रहेगी तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कर दीजेगा चैनल सब्सक्राइब कर लीजेगा अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो और बेल आइकन दबा दीजेगा जिससे notification आपको मिल पाए हमारा main लक्ष यही है कि railway group D में आपका selection करवाया जाए चाहे कैसे भी हो जादा तर बच्चे यहां से select हो तो पहला motivation quote है आपके लिए अपने पैरो पर खड़े होकर मरना घुटने टेक कर जीने से कहीं बहतर है सच बात है पैरो पर खड़े कब होंगे आज कल का जो पैरो पर खड़े होने का में लक्ष होता है अपनी नौकरी पाना तो at least नौकरी पाले तभी मरें तो जादा बढ़िया है और नौकरी के बगैर अगर मर जाए तो फिर क्या मतलब मतलब जीना है हमें सान से और मरना भी है सान से ताकि हम जब मरें तो उसके बाद लोग हमें याद करें ऐसा नहों कि ठीक है चला गया ऐसा नहीं करना है इसलिए नौकरी प्राप्त करनी है और नौकरी पाने के बाद जीवन को और बहतर बनाने में अपना योगदान देना है समाज में सोसाइटी में और साथ साथ अपने आसपास के लोगों के लिए चलिए शायद हम लोग इसको एपलाई करेंगे पहले कुशन की बात करते हैं विच इस्टेट लॉंच्ट दा चिराग इसके तो किस राज ने चिराग योजना सुरू की तो चिराग योजना क्या थी आपको बता दू मनोहरलाल खटर जी चीफ मिनिस्टर है हरियाना के उन्होंने चिराग योजना को स्टार्ट किया जो की EWS Economic Weaker Section के जो बच्चे हैं उनको प्राइवेट स्कूल में एडवीशन के लिए कुछ हल्प करना है सरकार की बाइस सबसेड़ी बाइस सबसेड़ी और वगयरा वगयरा तो यहाँ पर याद रखेगा चिराग जो स्कीम है वो किसकी है हरियाना की हरियाना की चीफ मिनिस्टर कौन है मैंने आपको बता ही दिया मनोहर लाल खटर कौन है मनोहर लाल खटर कैपिटल क्या है तो आप कैपिटल चंडीगर जानते होंगे और इनके गवर्नर कौन है तो बंडारू दतात्रे कौन है बंडारू दतात्रे सायद आपको याद हो गया होगा आगे बात करते हैं अगला कोशन, राखी गड़ी, खबरों में रही, राखी गड़ी, किस राज में इस्तितिक प्राचीन स्थल है, तो आपको बता दू, ये इंडस वैली सिवलाइजेशन, हडपा, हडपा की जो संस्कृती है, सिंदु गाटी सब्विता, उसक से रिलेटेड एक साइट है, और ये लोकेटेड है, कहांपर हरियाना में, और भारत में जो सिंदु गाटी सब्विता वाली साइट है, उनमें सबसे बड़ी साइट है, कहांपर हरियाना के हिसार में, आपको बता दू कि हरियाना के, चीफ मिनिस्टर बात कर लिए, मनुहलाल खटर जी, बंडारु दता, त सबसे बड़ा تیरता सौर उरजा सयंतर किस जिले में बनाया जाएगा, तो अभी बना नहीं है, बनाया जाएगा, इसकी घोशना की है, किस ने? सिर्वाग सिंग जी ने, तो सिर्वाग सिंग कौन है? सिवराज सिंग मद्ध प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है और ये जो जगे है वो किस जगे पर बनवाई जाएगी तो खांडवा जगे पर एनौस किया गया कि यहाँ पर भारत का नहीं वेश्चु का सबसे बड़ा सौर उर्जा संयंतर बनवाया जाएगा मद्ध प्रदेश के द्वारा ये अनौसमेंट हुई है सिवराज सिंग चोहान वहाँ के चीफ मिनिस्टर मंगू भाई सी पतेल वहाँ के गवर्नर और साथ साथ कैपिटल की बात करें तो कैपिटल क्या है भोपाल कौन है कैपिटल भोपाल आगे बात करते हैं नव नामित रामसर रामसर आपको पता है पहले पांच एनौस हुई टोटल कितनी हो गई 54 फॉर्टी नाइन थी 49 थी अब 54 हो गई लेकिन फिर बाद में और 10 एनौस हो गई तो अब भारत के पास कितनी रामसर साइट हो चुकी है 64 रामसर कन्वेंशन हुआ था कब तो रामसर कन्वेंशन हुआ था 1971 म में और उसके बाद भारत ने इसको कब मला accept किया तो 1982 में यह sequence याद रखेगा exam के लिए most important है यहाँ पर पूछा जा रहा है एक नव निर्मित रामसर साइट है रामसर इस्थल है कुन्थन कुलम पक्षी अभ्यारन तो कुन्थन कुलम पक्षी अभ्यारन किस राज्य में है तो कुन्थन कुलम पक्षी अभ्यारन है कहा पर तो आंसर होगा तमिल नाडू में कहा है तमिल नाडू में याद रखना है पूछा जा सकता है म के स्टालिन सहाब यहां के चीफ मिनिस्टर है गवर्नर यहां के आर एन रवी सहाब है और कैपिटल यहां की चिन नहीं है यह यहाँ पर मैंने सारी रामसर साइट्स लगा दी जो 2021 में घोशित हुई है और 2022 में घोशित हुई है क्यूंकि आप से ऐसे पूछा जा सकता है थोल जील वन ने जीव अभ्यानन कहां पर है आपको पता होना चाहिए गुजरात में क्यूं पूछा जा रहा है क्यूंकि भी आपर ज्यादा ऐसा नहीं लगेगा कि आप बोर हो रहे हैं ठीक है बात करते हैं वादवाना आर्द भूमी छेत्र कहां पर है गुजरात में है ठीक है थोल जील वन जीव अभ्यारन कहां पर है गुजरात में और ये पिछले साल जो रामसर साइड से वो घोशित हुई थी सुल्तानपुर रास्टी उध्यान ये हरियाना में नाम से ही पता चला है सुल्तान तरीके के लोग रहते हैं हरियाना में हट्टे कट्टे भिंडवास वन जीव अभ्यारन कहां पर है हरियाना में याद रखना है भिंडवास ठीक हैदरपुर ये समझा रहा है उत्तर खुशित कर दी गई और टोटल साइट्स कितनी हो गई 64 कितनी हो गई 64 याद रपना है आगे बात करें बखीरा वनी जीव अभ्यारण घोशित हुआ भी उत्तर प्रदेश में है जो खिजाडिया वनी जीव अभ्यारण गुजरात में खिचडी campe चारिया, खिचडी, गुजरात में खिचडी सा मनाया जाता है, इस तरीके से आप लिंक करके कर सकते हैं, करी किली पक्षिय अभ्यारन तमिलाडू में है, और पल्ली करनई, मार्स, रिजर्व फॉरेस्ट भी तमिलाडू में है, पिचवरम, मैंग्रोव ये भी तमिलाडू मे स्टार्टिंग में तीन साइट्स को घोशित किया गया था, लेकिन अब दुबारा से और जादा कर दे गई, उसके बाद पाला आर्द भूमी, अब पाला, पाला, जब आप अपने बच्चों को पालते हैं, उसके बाद वो शराव वरा पीने लग जाता है, तो रम, मिजो रम, है ना, ऐसे याद कर लिजेगा, कोई बुरा मत मानेगा, सिर्फ याद कराने की ट्रिक बता रहा हूँ, पाला, किसको पाला, मिजो रम, रम पीने वाले को पाला, ऐसे करके याद कर लिजे, क्योंकि उसको पाला ही पढ़ता है, वो काम तो कर नहीं पाता है, इस तरीके में आगे बात करें तो कुन्थ कुलम पक्षिय अभ्यारन तमिलाडो में मननार की खाड़ी याद है आपको ये तमिलाडो में है उदय मार्थमपुर उदय मार्थमपुर कहां पर है तमिलाडो में है वेदान्थ गल पक्षिय अभ्यारन तमिलाडो में वेलोर पक्षिय अभ् siah cause 6 यहां पर और पहले तीन गोशित की गई है थुझा है त्यों नौ insights Tamilnadu की गोशित की गई है साथiko esper image आपको पता होगा यह őडिसा मैं है और नंदा और जानदा जील नंदा जील का नंदा देवी है उत्रा में लेकिन नंदा जील कहां पर है गोवा में ये भी प्रामसा साइड घोशित हुई रंग नाथिक रंग नाथितु वी एस करनाटका में है नाटक कब कोई करता है जब आंख में रंग चला जाता है ऐसे याद करिए सिर्पुर आदरभूमी मद्द प्रदेश में है ठीक है च जल्दी जल्दी कोशन कर आता चला जाता बोर हो रहा है मतलब वीडियो इंफॉर्मेटिव आपको मिल रही है आप इसको जिद देखें आपको बेनिफिट मिलेगा अच्छे कोशन्स यहां पर लिए गए है अगला कोशन किस राज की महिला टीम ने बारवी हौकी इंडिया सीनियर महिला रास्टिये चैंपेंसिप में अपना पहला सुन पदक जीता है तो किस स्टेट की तो आंसर होगा अभी ये ना उरीसा ने जीता है तो उरीसा यहां आंसर मिलकुल सही हो जाएगा याद रखेगा उरीसा ने बारवी हौकी इंडिया सीनियर महिला रास्टिये में पहला खिताब जीता, पूछा जा सकता है, याद भी रखेगा और याद रखना चाहिए, मुझे लगता है, आगे बात करें, अगला, यहाँ पर न मेंस के बारे में मैंने लिख दिया है, जो मेंस का नैशनल होकी चैंपेंसिप हुआ, तमिलाडू ने वहाँ पर, की सूची में किस राज की खगोली वेदसाला को शामिल किया गया, तो युनेसको की एक लुप्त प्राए विरासत वेदसाला की सूची है, जिसमें भारत के किस राज की खगोली वेदसाला को शामिल किया गया, तो अंसर यहाँ पर होगा, यह है, कौन सी, तो बिहार की, बि पूछा जाता है आपसे ठीक है चलिए आगे बात करें यहाँ पर अगले कुशन की बात करते हैं तो अगला कुशन है किस राज जिने अंतिम दिन बावन स्वन पदक के साथ खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 2021 का खिताब जीता वैसे 2021 का खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ था 2022 में कब भूआ था 2022 में क्योंकि लास्ट एयर हरियाना ने कह दिया कि हम नहीं कराएंगे क्यों कि कोरोना वाइरस उस समय पर उनको लग रहा था फैल सकता है इसलिए इस साल करवाया उन लोगों ने और पंचकुला में करवाया कहां पर पंचकुला में करवाया और हरियाना के द तो हर्याना ने सबसे ज़्यादा मैडल जीते हर्याना में ही इसको और्ग्राइब्स कराया गया याद रख पाएंगे बिलकुल रख पाएंगे बहुत असान है याद करना इसमें कौन सी टिपिकल वाली बात हो गई आगे बात करते हैं अगला कुशन दोहजार एक्किस में व लोग बहुत सिंसियर होंगे लोग बहुत जाता पढ़े लिखे होंगे अगर पढ़े लिखे नहीं होगे तो सोचेंगे चलो ना या घर पे बैठते एंजॉय करेंगे तो पढ़े लिखे आप कहा पर तो केरला में ऐसी लिंक करके याद कीजिए मैंने मैं यह नहीं कह रहा owka हम सब लोग बैठ कर अगर बाते करेंगे दूर दूर बैठेंगे लेकि बैठेंगे तो केड़ा वाले यहा पर टॉप पर होग trademark deep if you start किती 60 से उपर इन¿ने बैठके कि और इनको मलब में टॉप position पर यहां रखा गया याद रखेगा पूछा जा सकता है ठीक चलिए आगे बात करें अगला question है damn self जी damn self जी की नई परजाती किस राजज में खोजी गई तो damn self जी की नई परजाती किस राजज में खोजी गई यह आपसे SethG, कैसे आत करेंगे जब Kerala आप खा लेंगे, तो आपकी selfी जब लेंगे तो आपके बहुत अजीब अजीब मुग बनेगा इस तरी के से आप लिंग कीजिए D radar, SethG कहां पर के चाले, आगे बात करें यहाँ पर यहाँ पर देखे केरल के खिसूर में पीची वन जीव अभ्यारन के पश्चमी घाट में डैमल फली की नई प्रजाती खोजी गई तो पीची अब यह पीची भी चर्चाओं में आ गया तो पीची वन जीव अभ्यारन अगर आपसे पूछ ले तो आपको याद रखना है केरल में यह उपस्तित है पूछा जा सकता है ठीक है चलिए आगे बात करें तीसरा भारत वियतनाम दूई पक्षिये सेना अभ्यास एक संसर यहाँ पर हो जाएगा यह हर्याना में स्टार्ट हुआ हर्याना की एक जगह है चंडी मंदिर कहां पे चंडी मंदिर तो चंडी मंदिर में ही स्टार्ट हुआ और एक अगस्य लेकर स्टार्ट किया गया चलेगा 20 दिन चलेगा अप्रॉक्सिमेटली ठीक है हर्याना की कैपिटल बात कर ली चंडिगर बंडारू दतात्रे महां के चीफ मिनिस्टर आगे बात करें अगला है आपके लिए मोटिवेशन कोट परिस्थिती जितनी जादा आपको तोड़ती है उससे कहीं जादा आपको मजबूत बनाती है ये कैसे मैं कह रहा हूँ यकीन मारी है एक कभी आपने सोचा है क्या सोचा है कि आपके यहां का एक छोटा सा एक्जामपल दे रहा हूँ बस समझ जाईएगा उससे कि जितना आपको बहुत ज्यादा मतलब दिक्कतों को सामना करना पड़ेगा उतना ही आप चमक के बहुत बढ़िया निकलेंगे क्योंकि आपको परि तूटना आता है तूटना मतलब कॉलेज में रहते हैं तो खूब सारे पेपर होते हैं खूब सारे प्रेशर बनाया जाता है बहुत सारी चीजे तो उनको तूटना आता है उसके बाद जब वो मेहनत करते हैं तो मेहनत कीजिए और उसके बाद देखिए आप अगर आपको लग रहा है कि आपकी परिस्तिती सबसे खराब है तो यकीन मानिए आने वाला जो समय है वो आपका है बस आपको एक सही डायरेक्शन पर मेहनत करनी है और आप से जादा कोई मजबूत होने ही सकता चाहे वो कोई भी हो इसलिए आपकी परिस्तिती खराब है उसको कोशने के बजाए उसको enjoy कीजिए आप enjoy करेंगे तो आपकी आने वाली life बहुत बैतर होगी अगर आप कोशते रहेंगे तो कोशते ही रह जाएंगे कोशना नहीं है आगे बढ़ना है अगले कोशन की बात करें किस राज ने 2021 में राज विधान सभा की सबसे अधिक बैठ के आयोजित की अभी थोड़े देर पहले हो तो बताया मैंने आपको कहा की केरल की केरल की तो बताया है सबसे जादा पड़ेली के लोग तो जादा बैठक करेंगे तो यहाँ पर यह option बिलको सही अगला कोशन भारत में पहली बार फीडे सत्रंज ओलंपियार की मेजबानी किस राज ने की तो चेस का सबसे बड़ा टूनामेंट होता है उसको किस राज ने organize कराया और यह first time हो रहा है इसलिए आपके लिए important है क्योंकि first time कुछ भी होती है न तो वह आपके लिए important हो जाती है फीडे की बात करें तो international chess federation मतलब या आप कहींगे अच्छा यह तो बना ही नहीं कुछ भी फीडे मतलब होना चाहिए federation international ऐसा कुछ होना चाहिए था न लेकिन यही है इसकी full from क्या है international chess federation या फिर कई जगे आपको न world chess federation भी लिखा हुआ मिल जाएगा तो इसकी full from यही है abbreviation से बिल्गुल confuse नहीं होना है और फीडे की बात करें तो इसका headquarter लुसाने सुजरलेंड में है कहां पर सुर्जरलेंड में सुर्जरलेंड में है और इसको found किया गया था 1924 में आपको बता दू जो फीडे सत्रंज ओलम्पियाड है वो तमिलनाडू के चिन्नाई में organize कराया गया कहां पर तमिलनाडू के चिन्नाई में organize कराया गया याद रखेंगे बिलकुल याद रखना है पेपर तक तो at least याद रखना ही है अगला कॉश्चन तदोबा जो तदोबा टाइगर रिजर्व जिसने वैश्विक बाग दिवस समारों की मेजबानी की भारत के किस राज्य में इस्थित है वैसे आपसे पूछना चाहूँगा क्या पूछना चाहूँगा Global Tiger Day कब हमारे भारत देश में मनाया जाता है मनलब दुनिया में मनाया जाता है आपको बताना है तो आप कहोगे ये तो 29 जुलाई को अबजर होता है तो मैं कहूँगा बिलकु सही और्गनायस कराया गया वो तदोवा Tiger Reserve में कराया गया तो तदोवा Tiger Reserve है कहां पर तो तदोवा डूब गया क्या डूब गया सिवराज सिंग चोहान सिव सेना सिव सेना का जो जहाज है वो BJP ने डुबा दिया ऐसे याद कर दीची अभी तो वहां पर काफी राजनीतिक उठल पतल हुई है तो उससे आप याद कर सेंगे तदोबा टाइगर रिजर्व कहां पर है महरास्ट में है और महरास्ट के एकनात सिंदे जी बने है चीफ मिनिस्टर याद रखना है भगत सिंग कोशियार यहां के गवर्नर है इनका ना 28 अगस्त को मनाया जाता है खेल दिवस क्या खेल दिवस तो 28 अगस्त से किस राज्य का खेल विभाग खेड मेला आयूजित करेगा तो खेड मेला किस राज्य के द्वारा आयूजित किया जाएगा 29 अगस्त के बाद तो अंसर यहां पर हो जाएगा यह और्गनाईज होगा पंजाब में ठीक है पंजाब में और्गनाइज होगा ठीक है चलिए यहाँ पर D option बिलकुल सही होगा पंजाब के अभी नए चीफ मिनिस्टर बने है नाम बता पाएंगे पंजाब के नए चीफ मिनिस्टर बने है आपको बिलॉंग करते हैं आम आदमी पार्टी से बिलॉंग करते हैं बनवारी लाल पुरोहित जी यहां के गवर्नर है चंडीगड यहां की कैपिटल है याद रख पाएंगे चलिए आगे बात करें डेडिकेटेड सेमी कंड़क्टर पॉलिसी रखने वाला देश का पहला राज्य क करसकता है क्योंकी रात में ही डेडिकेटेड काम होते हैं एक्जाम्पल के तौर पर पढ़ाई पढ़ाई रात में आप करेंगे तो सांतीस बहां में हो सकती है सिर्फ आपको क्या मुझे लगता है अगर मालो मैं रात में पढ़ो तो मुझे क्या सुनाई देगा सिर्फ कूलर की आवाज सुनाई देगी लोगों के चलने की अगर मैं अपना कूलर चला रहा हूं तो अपने कूलर की आवाज सुनाई देगी मेरे पंखे की आवा असली काम किया जाएगा और डवलप किया जाएगा इसकी पूरी एक सिस्टम को गुजरात में अगला कुशन चार अगस्त को कौन सा भारती राज्य और केंड़सासित प्रदेश दुनिया का सबसे बड़ा तिरंगा फेहरानी की योजना बना रहा है तो कोई और नहीं अपने दिल्ली के चीफ मिनिस्टर बहुत फेमस है इनका नाम है अर्विंद केजरिवाल उनके द्वारा ये अनौस किया गया कि जो स्कूल के बच्चे है वो चार अगस्त को दुनिया का सबसे बड़ा तिरंगा फेहराने की योजना बना चुके है अर्विंद केजरिवाल याद रखेगा पूछा जा सकता है ठीक है विने कुमार जी यहां के लेटिनेट गवर्नर है आगे बात करें अगला कुशन जुलाई दोहजार बाईस में किस राज ने प्राथमिक विद्याले के चात्रों के लिए मुख्यमंतरी नास्ता योजना को स्टार्ट किया मुख्यमंतर जो नास्ता योजना है ये कहां स्टार्ट हुआ तो ये हुआ तमिलनाडो में कहां पर तमिलनाडो में तो बी आप्शन यहां पर बिलकुल सही होगा ये जो चीफ मिनिस्टर मैंने आपको बता दिया म.क. स्टालिन आर न. रवी सहाब गवर्नर और यहां की कैपिटल है चे जाने वाले को पाला जाता है ना तो दी ऑप्शन यहां बिलकुल सही अगर आप चाहते हैं इसी तरीके कि मैं कुछ ट्रिक्स वाली वीडियो बनाओ आपके कैपिटल आपकी जो चीफ मिनिस्टर है अब गवर्नर है इनकी तो आप कमेंट बॉक्स में मताईएगा जब ऑफ क्या आप बोलेंगे तो अगले कुशन की बात करें किस वित वर्स दोहजार एक्किस बाइस के दौरान कौन सा भारती राज्य एफडी आई इक्विटी इन्फलो का उच्टम रिसीवर बना मतलब फॉरण डायरेक्ट इनकी यहां पर सबसल जादा आया बाकी राज्यों के क सबसे अच्छा काम किया होगा इन लोगों ने किसने किसने अच्छा काम किया स्टेट बताईए तो आंसर यहां पर होगा स्टेट हो जाएगा करनाटका करनाटका ने मलब कहा जाता है सबसे अच्छा काम किया होगा इसलिए इनके यहां पर फॉरण डायरेक्ट ग्रूप याद रखेंगे और यहां के गवरंडर कौन है गवरनर है बन्वारी लाल पुरोहित अब sticky और यह बात भी ने बन्वारी लाल पुरोहित नहीं है वो पहले थे इनके गवरनर है ठावर चंद गहलों ठोड़ा क्योंकि मैंने कैसे याद किया मैं थोड़ा सा बताने की कोशिश करूँगा गहलोत कैसे याद आया मेरे को जब कोई नाटक करता है जैसे मैंने एक वीडियो देखी थी एक बच्चा पुलिस वाले एक से पकड़ा गया तो काफी मैंडम छोड़ दो मैंडम छोड़ दो मेरे को तो जब वो नाटक करता है कोई तो क्या लोग लोट लोट के हसते हैं लोट लोट के मजे लेते हैं कैसे लोट लोट के मजे लेते हैं तो करनाट का थावर चंद गहलोत ठीक है और बसावा राज एसबो मई साहब तो यहां के चीफ मिनिस्टर है ही आगे बात करें अगला कोशन किस राज ने महिलाओ द्वारा संचालित सहकारी बैंक इस्थापित करने के लिए तिलंगाना के साथ समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किया तो किस राज ने महिला द्वारा संचालित सहकारी बैंक के इस्थापना के लिए तिलंगाना के साथ समझोता किया तो अंसर हो जाएगा यह काम राजिस्थान ने किया है राजिस्थान आपको पता है राजिस्थान भारत का सबसे बड़ा स्टेट है कैसे area wise कैसे area wise याद रखना है अशोक गहलोत जी कौन अ गवर्नर है आगे बात करें अगला कोट है आपके लिए कामियाबी मुझे ना मिले ये अलग बात है पर मैं महनत ही ना करूं ये गलत बात है समझें महनत करना बहुत जरूरी है कामियाबी मिलेगी ये तो 100% है एक फील्ड में नहीं मिलेगी दूसरी फील्ड में मिलेगी तीसरी फील्ड में मिलेगी लेकिन कामियाबी मिलना तै है लेकिन जिस फील्ड में तैयारी कर रहे हो सकता उसमें ना मिले दूसरी चीज में मिल लेकिन अगर आप जो भी कर रहे हैं उसी को में उसी में महनत ना करें तो आपको महनत करने की आदत नहीं लगेगी इसलिए काम्याबी मुझे ना मिले जो काम मैं कर रहा हूं उसमें पर मैं महनत ही ना करूँ ये गलत बात है मैं उस पर महनत तो करूँगा काम्याबी मिले ना मिले वो सब भगवान के उपर है सब उनके उपर छोड़ दिया लेकिन महनत ची तोड़ के करनी है ऐसे करनी है कि महनत भी कप जाए कि क्या महनत की है बंदे ने आगे बात करेंगे अगला कुशन मनोज सिन्हा कौन है मनोज सिन्हा जी है जम्मू कश्मीर के लेटिनेट गवर्नर मनोज सिन्हा जी और केंदरी मंत्री जीतेंदर सिंग कौन है ये अर्थ साइंस के मिनिस्टर है टेक्नलोजी के मिनिस्टर आफ इस्टेट है थीक है ने किस भारती राज्य केंसासित प्रदेश में निर्मित उत्तर भारत के पहले ओध्योगिक बायोटेक पार का उध्गाटन किया तो मनोच सिनहा के नाम आने से याप समझ जाना चाहिए कि यह है जम्मू कश्मीर के लेफ्टियंट गवर्नर तो जम्मू कश्मीर में पहला ओध्योगिक बायोटिक पार्क का उध्गाटन किया गया जो कि उत्तर भारत का पहला है तो ए आप्शन यहाँ पर बिलकुल सही होगा अगले कुशन की बात करें ओरंग नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व को प्रतिस्ठित दूसरा वार्सिक आई यू सी एन डबलू सी ए पी डबलू सी पी ए इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड दोहजर बाइस प्राप्त हुआ जो किस राज्जिमें इस्तित है मैं आपसे पूछना चाहूँगा क्या पूछना चाहूँगा नेशनल पार्क पहले पता है आपको इसका नाम क्या था क्या नाम था तो पहले इसका नाम था राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क लेकिन अब क्या हो गया अब इसका नाम पदल कर क्या कर दिया गया ओरंग नेशनल पार्क कर दिया गया इसको आई यू सी एन आई करके रखने वाली एक organization है जो की International Ranger Award 2022 इन्होंने दिया किस राज्जी को दिया तो किस राज्जी में ये औरंग नेशनल पार्क है उसको मिला है अंसर होगा ये है असाम में कहां पर है असाम में है औरंग नेशनल पार्क और टाइगर डिजर्व जिसको IUCN के दोरा International Union for Conservation of Nature के द है याद रखेंगे असाम के चीफपनिस्टर है हेमनता बिश्वास सर्मा असाम की कैपिटल दिसपुर है और जगदीश मुकी यहां के गवर्नर है देखें मुझे कैसे याद है मैं सिंपल सी बात है कुछ ना कुछ दिमाग में चलाक रखता हूं चलाक है मतलब असाम के मैं महुसा ही चीज़े पड़ रखी है एक तो पड़ भी रखा जादा बार है तो इसलिए मैं तुरन दिमाग में क्लिक करता है और नहीं तो कुछ ना कुछ मैंने इदे उधर की ट्रिक बना रखी है ठीक है तो वो ट्रिक्स अगर आप चाहते हैं तो मैं आपके लिए ऐसी वी अगला कुशन है फैमिली डॉक्टर पाइलेट प्रोजेक्ट से कौन सा राज्य जुड़ा हुआ है अच्छा बताईए इन में से जो राज्य आपको देख रहे हैं किस राज्य को फैमिली डॉक्टर की जरुत पड़ेगी आप कहेंगे यह कैसे बता सकते हैं मैं बताता हू ना इन में से आपको आंध्र परदेश अंधा नजर आ रहा है आंध्रा अंधा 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 तो अंधे लोगों को फैमिली डॉक्टर की जोट पड़ेगी बार बार तो हॉस्पिटल जा नहीं सकते तो यहां पर बी आप्शन बिलकुल सही होगा इसी तरीके से याद किया ठीक है याद हूँ आपको तो आंध्र परदेश में फैमिली डॉक्टर पाइलेट प्रोजेक्ट के रूप में स्टार्ट किया गया जिसमें क्या होगा है मैं आपको बता देता हूँ जगर आप सरकारी सरकारी हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहां पर आपके साथ ना अच् सेट है जितना पैसा मिलना है वो तो मिलेगा कोई आपका काम करे ना करे उससे क्या फरक पड़ता है लेकिन आंध्र परदेश ने यह किया कि जवाब दे बना दिया और जो भी मरीच आएगा उसको फीडबेक फीडबेक फॉर्म भरना जरूरी हो गया है कंपलसरी हो गया है जिससे कि वो कम्या भी लिख सकता है डॉक्टर की बढ़ाया भी लिख सकता है तो आप फीडबेक की डर से डॉक्टर नर्से सब सही से काम करेंगे यह में तोचा गया अंध्र परदेश के द्वारा तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही जगन महन रेड़ी जी कौन जगन महन रे इसकी एक हो गए अमरावती कौनसी अमरावती याद रखेगा और विश्व भूशन हरी चंदन जी यहां की गवर्नर है आगे बात करें अगला कुशन भारत का अपनी तरह का पहला ब्रेन हेल्ट क्लीनिक किस राज़ में सुरू हुआ तो किस राज़ में सुरू हुआ तो बी आपशन यहां पर बिलकुल सही करनाटका के जो हेल्थ मिनिस्टर है उनके दवारा इसको इनागुरेट किया गया कहां पर बेंगलोरो में ठीक है करनाटका की कैपिटल है बेंगलोरो आगे बात करें अगला कुशन किस राज़ में कौन सा राज़ भारत का पहला कि वहाँ पर पढ़े लिके लोग जादा है उनको इंटरेट की जाना जोर पढ़ती है इस तरीके से आप लिंक करके याद कर सकते हैं कोई बुरा ना माने कि हमारे स्टेट को बुरा कह रहे हैं ऐसा नहीं है मैं मैं खुद भी केर लागा थोड़ी नहूं लेकिन मैं जानता कि याद कैसे किया जाए कुछ ना कुछ उट पटांग सोच करी तो याद किया जाएगा जो दिमाग में बना हुआ है उसी से हम याद कर सकते हैं अगला कुशन पढ़ लेते हैं बुरहानपुर जिसे देश का पहला हर घर जल प्रमारित जिला घूशित किया गया कौन सा अंसर होगा ये मद्यप्रदेश का एक जिला है कहा का ये मद्यप्रदेश का एक जिला है बुरहानपुर याद रखेगा पूछा जा सकता है इंपॉर्टेंट कुशन है चीफ मिनिस्टर की बात कर ली ना सिवरासिंग चोहान जी और मंगू भाई सी पटेल यहां के गवर् नौवे राजपाल के रूप में कारे किया तो द्रौपधी मुर्मू नौवी गवर्नर रही किस राजजी की रही अब यह important क्यों है क्यूंकि भारत की पंध्रवे नंबर की president बन गयी है रास्त पति बन गई है याद रखना है रास्त पतनी जी यूज़ नहीं करेंगे कर रही है ठीक है और ये गवर्नर इससे पहले रही तो ये आपसे पूछा जा रहा है किस राज की रही 2015 से 2021 तक तो जारखंड की रही कहां की रही जारखंड की वैसे आपको बता दो ये जारखंड से बिलॉंग नहीं करती ये उडिसा के जंजातियों से आती है कहां से उडिस से लेस और सभी पंजीकरत वारिजिक वहनों को आपातकाल प्रतिक्रिया समर्थन पढाली से जोडने वाला पहला भारती राज्य बन गया मैं बताता हूँ ऐसा कौन सा राज है जो पहला स्टेट बना जो की इमर्जेंसी के समय पर सारे अपने वहिकल्स जो कमर्शल वहिकल्स हैं गौर्रमेंट के वहिकल्स हैं उनको कनेक्ट कर लेगा और उसके बाद उन सभी को उन सभी को यूज में ले लेगा तो आंसर हो जाएगा ये करने वाला हिमाचल प्रदेश पहला स्टेट बना है कौन सा बना है हिमाचल प्रदेश याद रखेगा हिमाचल प्रदेश में ना अब चुनाव शायद होने वाले हैं चुनाव कुछी दिनों में शायद अनौंस भी होंगे और जब चुनाव जिस स्टेट में होता है तो वो most important हो जाता है आपके लिए paper के हिसाब से हिमाचल प्रदेश की बात करें तो इनके जैराम ठाकुर जी कौन है जैराम ठाकुर ज यहां के चीफ मिनिस्टर है ठीक है और अरलेकर सहब यहां के गवर्नर है और यहां की capital शिमला जाद रखेगा शिमला और धर्मसाला है दो capital है यहां के ठीक चलिए आगे बात करें अगला कुशन किस राज सरकार ने स्वदेशी बुनकरों को शशक्त बनाने के लिए स्वान निर्भर नारी स्वान निर्भर नारी नामक एक योजना सुरू की मतला अपने हां के जो बुनकर है अपने स्टेट के जो बुनकर है उनको ससत्र बनाने के लिए इन्हों ने क्या किया एक स्कीम निकाल दी जिससे महिलाओं को benefit मिलेगा लेकिन indirectly directly महिलाओं के साथ साथ स्ट को भी benefit मिलेगा तो ये करने वाला कौन बन गया तो ये असाम ने किया है असाम के चीफ मिनिस्टर हिमनता बिश्वा सर्मा जी के द्वाराई से लॉंच किया गया दिस्पूर यहां की capital और कौन नाम उनका मैं भूल गया जगदीश मुखी जगदीश मुखी जगदीश मुखी पर रहा तो इंडिया innovation index में तीन category ओं में बाटा गया बड़े states में तो करनाट का रहा चोटे states और नौर्थीस के states की बात की जाए तो उसमें टॉप पर रहा कौन मनीपूर कौन मनी है ना उनके पास मनी है तो भाईया काम भी कर लेंगे अच्छा तो मनीपूर यहां टॉप टॉप पर रहा तो तीनों याद रखे तीन कोशन एक साथ पहने आपको यहां पर करा दिये अगले कोशन की बात करें अफरीकी स्वाइन स्वाइन बुखार किस दक्षिड भारती राज में बताया गया मतलब सबसे पहला observe किया गया तो अफरीकन स्वाइन फ्लू यह अफर पता है मेक्सिको कहां है कहां है पता है नौर्थ अमेरिका का खाड़ी देश की तरफ एक मैप कर देखेंगे तो आपको मेक्सिको मिल जाएगा आपको बता दू मेक्सिको में पहला case observe किया गया लेकिन सबसे जादे जो तबाही है इसने अफरीका में मचाई इसलिए अफरी स्वाइन फ्रू भारत के केरला में observe किया गया पहला याद रखेंगे केरला में आपको मैंने बता ही दिया केरला में सबसे जादा जो बिमारिया वगेरा होती है वो आती है विदेशों से क्योंकि यहां के जो लोग है वो वहीं पर काम कर रहे हैं इसलिए वो लोग आते जा प्रमुख राज्जियों में किस राज्ज ने सीर्थ इस्थान आसिल किया तो फिर से वही बात innovation index में major states पीछे कौन सा Major था कि कौन सा स्टेट था पीछे था यहां पर था कोई यहां पर रैंकी नहीं थी तो यहां पर देखो बोल दिया गया कि major state मिजरी स्टेट का मतलब यहां बूला जा रहा है कि इंडिया इनोवेशन इंडेक्स के प्रमुख राज्यों में प्रमुख राज्यों में तो करनाट का टॉप पर है और अगर नौर्थीस के स्टेट की बात की जाए तो मनीपूर टॉप पर है और अगर बात की जाए यूनिय का पहला राज बना तो मैंने आपको बताया ना इमर्जेंसी के समय पर जब वहिकल्स की जरूत पड़ेगी तो अपने स्टेट के अपने स्टेट के सभी कमर्शल को सभी कमर्शल जो वहिकल्स है उनको यूज कर लेगा कौन ही माचल प्रदेश उसने एक सिस्टम से इनको पैक कर दिया है जिससे की आसानी से यूज किया जा सके जहराम ठाकुर जी यहां के चीफ मिनिस्टर है अगले कोशन की बात करें किस राज सरकार ने दिया मिरजा और अफरोज साह को मदर टैजा मेमोरियल अवार्ड परदान किया तो दिया मिरजा और अफरोज साह को मदर टैज सिंग कोशियारी के दवाराई आवर्ड दिया गया तो ए आप्शन यहां पर बिलकुल सही एकनाथ सिंदे जी यहां के चीफ मिनिस्टर है अगला कुशन किस भारती राज केंसासित प्रदेश ने पहली AI संचालिट डिजिटल लोग अदालत सुरू की तो पहली आर्टिफीश इंटेलिजेंस बेस्ट डिजिटल लोग अदालत सुरू ही कहां पर सुरू ही अंसर हो जाएगा ये केरला ना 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 केरला नी ये राजस्तान में स्टार्ट होई कहां पर स्टार्ट होई राजस्तान में तो यहां पर बी आप्शन बिलकुल सही होगा राजस्तान की ब प्रसिक्षड केंदर बनाया तो किस राज्ज में बनाया ये आप से पूछा जा रहा है तो किस ने बनाया ITBP ने बनाया ITBP ITBP की फुल फॉर्म क्या है इंडो तिबितन पुलिस फॉर्स कौन है इंडो तिबितन पुलिस फॉर्स आपको बता दू यह जो इन्होंने बनाया है यह बनाया कहां पर है यह है सिक्किम में कहां पर सिक्किम में इन्होंने बनाया है आपको बताओ ITBP को फॉर्म कप किया गय तो ITBP को फाउंड किया गया 1962 में चाइना जब जिस साल युद हुआ था उसी साल ऐसे याद कर लीजिएगा पूछा जा सकता है SL थावसेन इस समय पर एडिशनल डीजी के रूप में इनके काम कर रहे हैं पहले कौन थे संजय कुमार लेकिन अब वो दिली के कमिशनर बन गए इसलिए अब ये जगह खाली थी तो SL थावसेन को एक्स्राचार दिया गया SL थावसेन ससस्तर सीमा बल में डीजी के पद पर काम कर रहे हैं ससस्तर सीमा बलको कब फाउंड किया गया तो 1963 में फाउंड किया गया बड़े लिंक लिंक करके मैंने याद किया है वैसे आप भी कर सकते हैं कोशिश करेंगे तो बहुत कुछ हो जाएगा और एक्जाम क्रैक होगा उसके बाद नीचे धन्यवाद जरूर आप लिखेंगे कि हमारी गाइडलाइन के बाद आपने अच्छा पर्फॉर्मेंस किया हो सकता है आपने महनत की इसमें कोई दोराय नहीं है आप महनत करेंगे तब ही रिजल्ट बनेगा हमारे महनत करने से कुछ नहीं होगा लेकिन हमारी जो गाइडन्स है वो अगर आपको मदद करती है तो ह हम उसी के उसी में काफी खुश हो जाएंगे और लगेगा कि हाँ चलो हमने बच्चे की स्थेस में काम तो किया कुछ अगले कुशन की बात करें टाइम्स मैगजीन द्वारा भारत के किस राज जी को 2022 के विश्व के पचास महानतम इस्थलों में स्थान मिला है तो आंसर हो एहमदाबाद को सिटी में एहमदाबाद और स्टेट्स में किरला जो की टाइम्स के द्वारा पचास महानतम इस्थलों में सामिल किया गया इनको याद रखिएगा पूछा जा सकता है अगला कुशन केंदर की नई सिक्षा नीती को लागू करने की प्रक्रिया सुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है तो केंदर की नई जो सिक्षा नीती है उसको लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है तो आंसर यहाँ पर होगा पहला राज्य करनाटका कौन सा है करनाटका या दखेगा करनाटका में बीजेपी की सरकार है इसलिए शायद वो ल वारा जो new education policy है उसको अपने यहाँ पर अपनाया गया याद रखेगा पहला state बना है और उत्त्रा खंड में भी ऐसा कुछ हुआ कैसा हुआ आंगनवाडी में जो बच्चे पढ़ रहे ना प्री प्राइमरी लेवल पर जो बच्चे पढ़ रहे हैं वहाँ पर बच्चों को एन ई जो new education policy है उसके अंतरगत ही पढ़ाया जाएगा तो यह भी याद रखे एक्जाम में पूछा जा सकता है करनाट का बात कर ली बसावराज एस बो मई सहब और लोट गहलोट कौन थावरचन गहलोट यहां के गवरनर है और बैंगलोर यहां की capital है अगला कुशन टाइम पत्रिका की 2022 के विश्व के 50 महानतम इस्तलों के सूची में किस भारती सहर और राज्य का नाम लिया गया तो मैं आपको बता ही दिया केरला तो बी आप्शन बिलकुल सही होगा ठीक है चले आगे बात करें प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के देवघर हवाई अड़े का उदगाटन किया तो देवघर हवाई अड़ा किस राज्य में है अगर आपको मालूम है तो आप आसानी से आंसर दे लेंगे अग हेमंता क्या कहते है जो जारखंड जारखंड के जो चीफ मिनिस्टर है इनका नाम है हेमंत सोरेन क्या नाम है हेमंत सोरेन जाड़ियों में लोग सोर मचाते हैं हेमंत सोरेन आपको याद रखना है जारखंड के गवर्नर की बात करें तो अनुसुया उइके जी है कौन है अन काना-गन्हली एक प्राचीन बोच्च्च्छार है جो किस राज्ज और केंसासित प्रदेशच में है? तो काना गन्हली किस राज्ज में या आपसे पूछा जा रहा है? तो आपको बता काने भी नहीं है काने का मतलब क्या होता है एक प्राचीन बहुत इस्थल है याद रखिए पूछा जा सकता है रिसेंटली चर्चाओं में भी रहा अगले कुषं की बात करें स्यामा प्रसाद मुखर जी रूबर्न मिशन की डेल्टा रैंकिंग में कौन सा राज सीर्स पर रहा तो स्यामा प्रसाद मुखर जी रूबर्न लिया था रूबर्न मतलब रूबर्न और अर्बन इन दोनों का मर्जर एक वर्ड है ठीक है तो स्यामा प्रसाद मुखर जी रूबर्न मतलब यहां पे रूलर और अर्बन को मर्ज कर दिया गया मिशन में कौन सा स्टेट टॉप पर रहा यह आपको बताना है तो जारखंड यहां टॉप पर है किसमें रूबर्न मिशन की डेल्टा रैंकिंग में याद रखना है जारखंड कौन है यहां की जो गवर्नर है वो अनसुया उईकेजी है और हेमंद सोरेन यहां के चीफ मिनिस्टर राची यहां की कैपिटल अगले कुशन की बात करें कौन सा राज्य जल्द ही भारत में अपनी तरह का पहला स्वास्त का अधिकार विदहक विधान सभा में लाँच करेगा किसके दौरा लाँच किया गया अनसर होगा राजिस्ठान किसी का राज राज है और वो चाहता है कि अपनी जनता को स्वास्त की सुविधाय अच्छे से प्रोवाईड कराए तो राजिस्तान असो गैलोथ यहां के कौन है ? Chief Minister ठीक है चले आगे बात कराएं अगला कुशन भारत के 36 रास्टिये खेलो की मेजबानी करने वाला राज्य कौन सा है ? तो 36 रास्टिये खेले की मेजबानी करने वाला गुज्रात राज्य है ? तो C option यहां बिलकुल सही अगला question खार्ची उच्छव की सुरुवात किस राज्ज के पूर्वी बाहरी इलाकों में हजारो भक्तों के खैरपुर में हुई तो खार्ची मतलब त्रिपुरा जब तीनों तरफ उसका घर होता है तो लोग बहुत खर्चा करते हैं उसके घर वाले क्योंकि उसको लगता है बहुत बड़ा घर है जब दिक्कत होगी तो घर को बेच के खा लेंगे इस तरही के से याद कर लीजिए खार्ची उच्छव तो C option यहां बिलकुल सही कौन सा राज्य तेरा Expressway वाला देश का पहला राज्य बना तो तेरा Expressway किसी राज्य में नहीं है पहला राज्य बना वो है उत्तर प्रदेश तो B option यहां बिलकुल सही वीडियो आपको कैसी लगी informative लगी हो तो आपसे अनुरोध है आप अपने कुछ दोस्तों तक वीडियो को कोशिश भी कर रहा कर रही है BSA की पूरी टीम तो आप उमीद है support करेंगे और अपना selection लेंगे जिससे हमारे अंदर जो उर्जा की भावना है वो और बहतर हो और आगे आने वाले जो competitive exam की त्यारी करने वाले लोगों को लोगों के लिए हम बहतर काम कर सके उमीद है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके जरूर जाइएगा उमीद करते हैं अगर जादा अच्छी लगी हो तो शेर भी जरूर कर दीजेगा धन्यवाद